जैसा कि आप सब जानते हैं कि लद्दाख में India China border stand off के चलते indian air force high alert पर है और indian air force के सभी इंपॉर्टेंट फाइटर्स जेट्स जैसे कि Rafale, Sukhoi 30 M K I, MiG twenty nine U P G और मिराज 2000 फाइटर्स लगातार लद्दाख में सॉर्टीज कर रहे हैं। लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा कि माउंटेन वॉरफेयर यानी पहाड़ की लड़ाई में जितना इंपॉर्टेंस फाइटर्स जेट्स का है, उससे कहीं ज्यादा attack helicopters का होता है। अभी indian air force ने लद्दाख में दो attack helicopters डिप्लॉय किए हैं। इसमें पहला helicopter American Apache A H sixty four E है और दूसरा इंडिया में बना HAL L C H attack helicopter है, जो कि लद्दाख में apache से भी ज्यादा अच्छे से साबित हो रहा है। आज के इस Guarding India वीडियो में हम आपको इंडिया में बने पहले attack helicopter HAL LCH, जिसे हम light combat helicopter भी कहते हैं, की कैपेबिलिटीज के बारे में विस्तार में बताएंगे। उससे पहले एक बात और मैं आप सबसे शेयर करना चाहूंगा कि 91% लोगों ने वीडियोस देखने के बाद भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। अगर आप लोगों ने वीडियोस पूरे देखे हैं और नहीं अच्छा लगा, आप बेझिझक कमेंट करिए, बट अगर आपको वीडियोस अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए तो स्टार्ट करते हैं फिर। ग्राउंड वॉरफेयर यानी जमीनी लड़ाई में attack helicopters को दुनिया की सबसे खतरनाक मशीन्स में से एक माना जाता है, क्योंकि ये फाइटर जेट्स जो कि काफी तेजी से उड़ते हैं से बिल्कुल डिफरेंट है। एक attack helicopter को इस तरह से डिजाइन किया जाता है कि वो बैटलफील्ड के ऊपर धीरे से उड़े और अपने रास्ते में पड़ने वाले किसी भी ग्राउंड टारगेट जैसे कि दुश्मन के टैंक, व्हीकल्स, सोल्जर्स और दुश्मन की पोस्ट्स यानी फील्ड फोर्टिफिकेशंस को बर्बाद कर दे। HAL light combat helicopter यानी LCH एक बहुत ही यूनिक helicopter है, क्योंकि इसका आइडिया कारगिल वॉर के दौरान जनरेट हुआ था और इसलिए ये किसी भी वॉर में बहुत ही इफेक्टिव होगा। 1999 के कारगिल वॉर में indian air force के पास रशिया के बने M I thirty five gunships थे, जो कि बहुत ही ताकतवर attack helicopters माने जाते हैं। लेकिन M I thirty five attack helicopter Kargil की ऊंचाइयों पर नहीं लड़ सकते थे, क्योंकि कारगिल सेक्टर की ऊंची पहाड़ियां एम आई थर्टी फाइव के ऑपरेशनल एल्टीट्यूड से ऊपर थीं। इसीलिए HAL LCH को हिमालय की ऊंची चोटियों के ऊपर उड़ने के लिए स्पेशली डिजाइन किया गया था, जिससे किसी भी माउंटेन वॉरफेयर में ये indian army को सपोर्ट कर सके। और HAL LCH की ये कैपेबिलिटीज उस दिन प्रूव हो गई जब HAL LCH दुनिया के सबसे ऊंचे बैटलफील्ड यानी सियाचिन ग्लेशियर पर लैंड कर गया। मैं आपको बताना चाहूंगा कि सियाचिन ग्लेशियर के हेलीपैड्स की हाइट 13,600 फीट से लेकर 15,800 फीट है और इस हाइट पर दुनिया की गिने चुने helicopter ही फ्लाई कर सकते हैं। HAL LCH एक इंडियन attack helicopter है जिसे state-owned Hindustan Aeronautics Limited HAL ने इंडिया में ही डिजाइन और डेवलप किया है। HAL LCH के डिजाइन के लिए HAL ध्रुव की डिजाइन को बेस की तरह यूज किया गया है। HAL LCH एक मल्टी रोल attack helicopter है जो कि एक साथ डिफेंस फोर्सेस के बहुत सारे मिशंस को कंप्लीट कर सकता है। indian army की सर्विस में इसे काउंटर सरफेस फोर्स ऑपरेशंस में, यानी ये दुश्मन के सैनिकों को एंटी इन्फेंट्री रोल में और दुश्मन के टैंक्स को एंटी आर्मर रोल में डिस्ट्रॉय करेगा।
मैं आपको बताना चाहूँगा कि अभी लद्दाख में HAL LCH को इसी ऑपरेशन के लिए डिप्लॉय किया गया है। इसके अलावा indian army HAL LCH को काउंटर इंसर्जेंसी यानी एंटी टेररिस्ट ऑपरेशन और अर्बन वॉरफेयर के लिए भी यूज कर सकती है। indian air force में HAL LCH को एनिमी एयर डिफेंस गन्स और मिसाइल्स को बर्बाद करने, स्पेशल हेलीबॉर्न ऑपरेशंस यानी एसएचबीओ जो कि एक कमांडो ऑपरेशन होता है, को आर्म्ड एस्कॉर्ट देने, आर्म्ड एरियल स्काउट ड्यूटीज और धीरे मूव करने वाली एरियल टारगेट्स जैसे कि एनिमी हेलीकॉप्टर्स और अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स यूएवीज को डिस्ट्रॉय करने में यूज किया जाएगा। LCH पे एडवांस ग्लास कॉकपिट है जो कि एक two person tandem cockpit layout में है, जहाँ पायलट और को पायलट यानी गनर एक दूसरे के पीछे बैठते हैं। LCH attack helicopter का primary sensor Israeli Elbit Compass electro optical system है, जिसमें forward looking infrared FLIR sensor जो कि दुश्मन के ट्रूप्स और व्हीकल की गर्मी को देखता है, चार्ज कपल डिवाइस कैमरा जिसे हम सीसीडी कैमरा भी बुलाते हैं, मींस ये visual इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं और इसे एक इमेज या फिर एक वीडियो के फॉर्मेट में प्रेजेंट करते हैं, और लेजर रेंज फाइंडर लगा है। HAL LCH में इनबिल्ट लेजर डेजिग्नेटर जो कि ऑटोमेटिकली सभी टारगेट्स को बहुत ही एक्यूरेटली पॉइंट करता है और फिर LCH उन टारगेट्स को इजीली डिस्ट्रॉय करता है। HAL LCH में एक इंटीग्रेटेड एवियोनिक्स और डिस्प्ले सिस्टम यानी आईएडीएस लगाया गया है, जिसमें लार्ज मल्टी फंक्शन डिस्प्ले एमएफडीएस है, जो कि टारगेट एक्विजिशन एंड डेजिग्नेशन यानी टीएडीएस सिस्टम की सारी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले करता है, जिससे पायलट को सारे टारगेट्स की सारी इंफॉर्मेशन एक कलेक्टिव फॉर्मेट में मिल जाती है। LCH में कई stealth features भी हैं जो कि इसके radar, visual और noise signatures को कम कर देते हैं। LCH की बॉडी नैरो फ्यूजलाज के शेप में बनाई गई है, जिसे आप वीडियो में क्लियरली देख सकते हैं। HAL LCH में स्टील्थ प्रोफाइलिंग और इंफ्रारेड आईआर सप्रेसर सिस्टम जो कि इंजन के एग्जॉस्ट को कम कर देता है भी लगाया गया है। LCH की बाहरी सरफेस को कैंटेड फ्लैट पैनल्स से कवर किया गया है, जिससे इसका राडार क्रॉस सेक्शन यानी आरसीएस काफी कम हो जाता है। visual stealth यानी दुश्मन की आँखों से बचने के लिए LCH attack helicopter sleek profile और डिजिटल कैमोफ्लेज यूज करते हैं। LCH में एक इंटीग्रेटेड डायनेमिक सिस्टम है, जिसमें number one hingeless main rotor, number two bearingless tail rotor और number three anti resonance isolation system लगा है, जो कि वाइब्रेशंस और नॉइस को रिड्यूस कर देते हैं। LCH में 12.7 mm बुलेट्स और स्प्लिंटर से बचने के लिए आर्मर प्रोटेक्शन लगाई गई है, जिससे कि दोनों पायलट सेफ रहें। LCH में एक क्रैश वर्दी ट्राईसाइकिल लैंडिंग गियर और क्रैश वर्दी सेल्फ सीलिंग फ्यूल टैंक्स हैं, जो कि helicopter के क्रैश होने के बाद भी फ्यूल में आग नहीं लगने देते हैं। फाइनली LCH attack helicopters की एक ऐसी खूबी जो कि इसे बाकी helicopter से बिल्कुल अलग बनाती है, ये है कि इसकी impressive high altitude warfare capability, क्योंकि LCH की सर्विस सीलिंग 6500 मीटर्स या 21,300 फीट से ज्यादा है। इतनी ऊंचाई पर सॉर्टीज करने की कैपेबिलिटी रखने वाला LCH वर्ल्ड का पहला attack helicopter है और China के पास इसका कोई भी जवाब नहीं है।
अपनी सेल्फ डिफेंस के लिए LCH में साब इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सूट लगा है, जिसमें नंबर एक radar warning receiver RWR, number two laser warning receiver LWR और last number three missile approach warning MAW system शामिल है। LCH के इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम पूरी तरह से automated counter measures dispenser system के साथ इंटीग्रेटेड है। मींस किसी भी थ्रेट के डिटेक्ट होने पर उसे न्यूट्रलाइज करने के लिए ऑटोमेटिकली काउंटर मेजर्स लॉन्च कर दिए जाते हैं। इसके अलावा LCH में एक इंटीग्रेटेड डेटा लिंक भी लगाया गया है, जिससे ये नेटवर्क सेंट्रिक ऑपरेशंस के लिए यूज कर सकता है और मिशन डेटा को बाकी एयरबॉर्न प्लेटफॉर्म और ग्राउंड बेस्ड कंट्रोल सेंटर्स को आसानी से ट्रांसफर कर सकता है। अब बात करते हैं LCH के वेपन्स की। HAL LCH के प्राइमरी वेपन फ्रांस की बनी नेक्स्ट्रा 20 mm टरेट माउंटेड गन है, जिसे कि helicopter के आगे लगे इलेक्ट्रो ऑप्टिकल पॉड या पायलट के हेलमेट के साथ कनेक्ट किया जा सकता है। सिंपल भाषा में जिस तरफ पायलट देखेगा उसी तरफ गन के बैरल भी रहेगा, जिसे बड़ी ही आसानी से पायलट अपने सामने किसी भी टारगेट पर फायर कर सकता है। LCH अपने इस 20 mm गन के इस्तेमाल से सभी ग्राउंड टारगेट और एरियल टारगेट्स के अगेंस्ट बहुत ही ज्यादा एक्यूरेसी से फायर कर सकता है। नेक्स्ट 20 mm गन के अलावा LCH या तो 12 70 mm रॉकेट्स वाले चार पॉड्स कैरी कर सकता है, जिससे कि इसे सिंगल फ्लाइट में टोटल 48 रॉकेट्स ले जाने की कैपेसिटी मिलती है। इसके अलावा मिशन रिक्वायरमेंट्स होने पर LCH 8 एंटी टैंक मिसाइल्स या चार एयर टू एयर मिसाइल ले जा सकता है। HAL LCH 8 किलोमीटर से ज्यादा रेंज वाले थेल्स रॉकेट को यूज करते हैं, जो कि एनिमी टैंक्स और ग्राउंड फोर्टिफिकेशंस के अगेंस्ट बहुत ही इफेक्टिव है। फ्यूचर में LCH attack helicopter में बहुत ही एडवांस हाइड्रो रॉकेट्स भी लगाए जा सकते हैं, जो कि ऑलरेडी indian air force के apache attack helicopters पर लगाए गए हैं। Hydra rocket LCH attack helicopter को और भी खतरनाक बना देंगे। एनिमी टैंक्स को रोकने के लिए LCH 8 हेलिना या ध्रुवास्त्र मिसाइल कैरी कर सकता है। हेलिना और Dhruvastra missiles fire and forget anti tank guided missiles ATGM है, जिन्हें डीआरडीओ डेवलप कर रहा है। इन मिसाइल्स की रेंज 10 किलोमीटर से ज्यादा होगी और इनकी हिट प्रोबेबिलिटी 90% से ज्यादा होगी। फ्यूचर में डीआरडीओ इन मिसाइल्स की रेंज को 20 किलोमीटर तक बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। इसके अलावा LCH चार एमबीडीए मिस्ट्रल और दो infrared fire and forget air to air missiles भी कैरी कर सकता है, जिसमें off axis bore sight capability यानी किसी भी तरफ फ्लाई कर रहे एनिमी helicopter को डिस्ट्रॉय करने की कैपेबिलिटी है। अगस्त 2020 में indian air force ने हाल से रिक्वेस्ट करके LCH attack helicopter को लेह में डिप्लॉय करवाया और LCH की सारी कैपेबिलिटीज को लद्दाख स्टैंड ऑफ के दौरान टेस्ट किया गया, जहां LCH ने दिन और रात में सारे मिशंस सक्सेसफुली कंप्लीट कर लिए। LCH की इन्हीं कैपेबिलिटीज से इंप्रेस होकर indian army ने 114 LCH attack helicopters का ऑर्डर दिया है, जो कि indian army की आर्मड फॉर्मेशंस यानी टैंकों को Pakistan बॉर्डर के यानी राजस्थान और पंजाब में और China बॉर्डर में लद्दाख एरिया में सपोर्ट करेंगे।
वहीं indian air force ने भी पैंसठ LCH attack helicopters की रिक्वायरमेंट बताई है। आपको ये जान के बहुत हैरानी होगी कि HAL company LCH attack helicopters की कैपेबिलिटी के बारे में इतनी कॉन्फिडेंट है कि हाल ने ऑलरेडी पांच LCH attack helicopters का इनिशियल प्रोडक्शन स्टार्ट कर दिया है। मींस जैसे ही ministry of defence LCH order place करती है, तुरंत ही ये पांच helicopters इंडियन आर्म फोर्सेस को डिलीवर कर दिए जाएंगे। अंत में मैं Team Guarding India की तरफ से सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगा कि 2021 में HAL LCH officially Indian army और indian air force की ऑपरेशनल सर्विस में शामिल कर लिया जाएगा और हमें पूरा विश्वास है कि made in India light combat helicopter Apache attack helicopters के साथ बहुत ही खतरनाक वेपन साबित होगा और किसी भी पाकिस्तानी या चाइनीज attack को रोकने में बहुत ही इफेक्टिव साबित होगा। इसी के साथ हम इस टॉपिक को इस वीडियो में यहीं पर एंड करते हैं। हो सके तो अपने फीडबैक कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। हम इसी तरह इंडियन आर्म फोर्सेस से रिलेटेड वीडियोस लाते रहेंगे। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अति आवश्यक है और घंटी के ऑप्शन को दबाना मत भूलिएगा, उसी से आपको हमारी नई वीडियो अपलोड्स की नोटिफिकेशंस मिलेगी। जय हिंद।